नमस्कार, आज के समझ सत्र में आपका स्वागत करता हूँ, आज के सत्र की सुरुवाद प्रार्थना से करते हैं ओम सहना वबतू, सहनव भुनक्तू, सहवीर्यम करवा वहई, तेजस वीना वधी तमस्तू, मा विद्विशा वहई हमने इसके पहले के सत्र में चरक सुत्रस्तन अध्यक्रमां का साथ नवेगा धरणिया, इसमें जो नामसरी समझ में आता है कि जो इसका प्रमूख प्रकरण है, इस अध्यका, वो है जो अध्यक्रमां बेगे उनका वरणन करना, उसके बारे में हमें देखा है, इस अध्यक्र इतना ही वड़न नहीं है अगर आप आगे चलकर देखो तो धारणिय वेगोजें से धारणिय वेग फिर व्यायम का वरणन फिर जो अहीत जो उचित कोई आहर व्यार होगा उसका त्याग कैसे करना है प्रकृती ऐसे अन्यविद्य भी प्रकरण हमें देखने के लिए मिलते ह किन्तु जो सबसे मुख्य प्रकरण है वो है न वेगान धारणिय वारता अधारणिय वेग उसमें से अभी हमारे जो जुरूमभा इस वेग तक हमारा वरणन हो गया था पढ़के उसके बाद शुधा यह वेग चलकर आगे चलकर सुधारणमान का 20 से लेकर 25 तक अधारणे वेगों का है और उसके बारे में गंगादर जी ने अच्छी खासी टिका लिखी है और उसके बारे में थोड़ा भाश्य करना भी आवश्या की तो आज हमारा धरणी वेगों का मर्णन पूरा हो जाएगा और फिर इसके दीपावली के बाद के सत्रह में हम इसी आध्या के धरणी वेगों से आगे पढ़ना चुरू करेंगे तो सुद्रक्रमां का बीज देखिएगा शुधा वेगा धरण का कार्शिद और बल्ले वाईवरणया अंगा मर्दो उल्चि भ्रमाहा खुषुद वेगा निगरहा तत्र क्षिद निगधोशनम लोगुबोजनम अब य यसा कोर्रेलेशन हमें बहुत आसानी से समझ में आ जाता है और फिर खुधा वेगा धरण के कारण फिर पित्त प्रकोप होना यह बात भी कुछ लोगों में देखने के लिए मिलती है किन्तु खुधा यह भी वेग है और अन्य किसी भी वेग जैसे ही इसमें भी वेगा धर प्रकोप के वारे में बहुत अच्छे सोचना पड़ता है अनुबंध में रूप में पित्त होने की संभा होना किन्तु वेग धरण के करण वात प्रकोप इसको बिना बुले चिकित्सा के वारे में सोचना आवश्यक हो जाता है लक्षणों में भी देखिएगा कार्श याने खुद्धा उत्पंद कब होती है तो शुद्भोध होने के बाद हमें आहर शेवन के अपथिया अगर तब आहर शेवन नहीं किया जाय तो और्था जो वात्प्रकोप वेग धरण से होने वाला है उसके साथ साथ यहां पर आहर सेवन करने के कारण भी जो लंगन आत मग अपतरपणा तक वात्प्रकोप होगा वह वेगधारण जन्नी वात्प्रकोप में और ज्यादा उसको एग्रेड करेगा यहां पे कुल मिलाकर वात्तप्रकोप की सीवरत तीवरत अधिक हो जाती है और इसमें भी अगर आप बारी किसे देखो तो आहर क्या पिक्षा है कि तो आहर का सेवन नहीं किया गया यह मुख्यदे वात्त के लगुगुण पे अधिक प्रवाव करेगा और वात्त जब वुद्धी हो वात्त प्रकोप होगा तो उसका लगुगुण का अतिरिक्तत्व आमें देखने के लिए मिलेगा और लगुगुण के कारण लंगन अगवा के कारण कारशी उप्पन होने की संभावना बिल्कुल रहती है अताहाई यहां पर हमें शुद्धा वेगधारण में जो सबसे पहला जो लक्षण है वह कारश है उसके साथ साथ आर्था दौर्बल्या अभी कहां वेसे कि एक तो वेगधारण जन्ने वात्त प्रक और इस कारण फिर आपतरपण और वात्त प्रकॉप जन्न्या दौर्बल्या यह लक्षण आएगा वाईवर्ण अब देखिए एक बहुत ही हमें कहूंगा कि विशेश लक्षण है जो हम हमारे वुद्धी के तरक के द्वारा उसको सिलोबता से समझने पाएंगे देख वैसे प्रेखनी के लिए चाहे तो इनके जो कोर्रिलेशन से वह हमें अन्य तरभी यानि जब अगनी के जो अगनी के जो अगनी उसी बाते कहीं है आप अगर चरक्ष की चास्तान अध्यकर्मां के पंद्र देखो तो वर्ण यह जो भाव विशेश है वह अगनी पर निर्बर करता हैं एसा स्वष्टू रुप से कहाहा है उसी प्रकार हमें पथ है कि मुक्येत पर उदान वायू का करन मभी वर्ण इस प्रकार से कहा गया है तो वायू अगनी इनका भी वर्ण इस भाव़ा के खारिए होता है यह बात प्र आया हमारे मंद में आती नहीं है जब ऐसे कुछ संदर्व पढ़ते हैं तो उसको फिर एक बार अधोरेकित करना आवशक हो जाता है आता हाँ यहां पर वयवर्णिया यह वातप्रकॉप जन्य और शुधा वेगा धरण के कारण जो भी अपत्रप्र होने वाला है तक जन्य हो सकता है अंगमर्द अंगमर्द यह सर्वदेहिक लक्षन है और यहां पर प्राया अंगमर्द में जो दूष्र रहता है वो रसदातु रहता है और रसाश्रित जब वातप्रकॉप हो जब सामावस्ता हो तो हमें वहां पर अंगमर्द यह लक्षन देखने के लिए मिलेगा अब देखिए यहां पे सबसे आसान है क्योंकि आमाशे पकवाशे से तक Grünti से जो शाक्हागति होती है उसके लिए सबसे समीर दातु को सा होता है तो रसदातु होता है ओलता है आता है देखो आमो का भी रसदातु में मिश्रण होना ये सुरबता से होता है than अन्यदातों से इसलिए साम रस ये परिस्थिती हमें बहुत से रुखण में देखने के लिए मिलती है क्योंकि आमका जो एंट्रिपॉइंट है वो रसवास रुखण से काफी नजदिक है वैसे ही यहाँ परक शुधा वेग ये अगनी संबध्ध कोश्ट संबंध वेग होने के कारण उसके स स्थान यानि अरूची उत्पंद होने के लिए रुदय इस अरसवास रुदस के मुले स्थान की दुफ्टी होना यह आवश्यक रहेगा और भ्रह्म अब मैं प्राया बहुत जगर पर यह संदर्व कोट करते रहता हूं कि ब्रह्म के बारे में एक सुंदर वर्ण के ब्रुगण और इतना ही नहीं अगर आप अजिर्णा के लक्षन देखो चरख्षकित सा पंद्रा में वहाँ पर भी ब्रह्म लक्षन आता है अगर आप कफक्षे के लक्षन देखो वहाँ पर भी ब्रह्म लक्षन आता है तो एक ही लक्षन बिन्न बिन्न संप्राप्ति के द्वारा उत्पन होने का एक बहुत अच्छा उधारण है और अतहा जब भी यह लक्षन आएगा तो हमें सोचना पड़ते हैं कि यहां पर इस लक्षन के पीछे के संप्राप्ति क्या होगी यहां पर अर्थात अपदरपन जन्या और मुख्यत में वातब्रकॉप जन्य भ्र यह वातब्रकॉप जन्य होगा यह बात यहां पर समझके लेगी यह सारे लक्षन है उसकी चिकित्सा क्या है स्निग्ध उष्ण लगुभोजन तो यह तो अर्थात हमारा जो सामन्य आहर विधी के नियम है उसका ही भाग है तो आहर सेवन करना यह उसकी साक्षाद फेतु विपरीत चिकित्सा यहां पर उन्होंने की गई है तो यह सवयव में सुस्पष्ट है तो इसमें जो भी विकृत लगुत्व आया है उसको फिर आहर से ही उसको प्राकृत करना याने विकृत लगुत्व को कम करके साम्यवस्था प्रस्थापित करना यह आहर सेवन का प्र पनमिश्य थे पिपासा यह तुरुष्टना इस वेगनी ग्रह के कारण कंठ और आस्य यहां पर शोष अब देखिए प्राया जब प्यास लगती है तो ओश्ठ मुख कंठ तालू यहां पर शुषकत्वा उत्पन्द होती है और अगर आप उदगवस रुदस की मुलस्तान द पर शुष्टना इसके पहले के सत्र में किसी तुष्ट पूचा था इसके बीचे का मेंने कहा था कि इसका सटीक सटीक जो इसका एक्स्पनेशन होगा वो शाहिद मेरे पास नहीं लेकिन एक कोर्रेशन बहुत जगे देखने के रहे मिलता है कि उदक हो सरोतस जलम हाबुत अर्थात और बादीरिय या करण संबंद लक्षण तो इसके बारे में आर्थात और अध्यान करना पढ़ना आवश्चक है किन्तु ये इस एक कोर्रेशन को धहम में रखिएगा कि अन्य किसी भी इंद्रिय या इंद्रिय अधिश्ठान के अलावा एवल करण इंद्रिय अधिश्ठान संबंद बादिरिय यह रख्ण यहां पर कहा है जो कि तु पुष्टना वेग निग्रह का लक्षण है यह बात हमें उद्रिय असरोता सा तदाश्री जला महाबूत और करण इसका शारिल में कोई तो बहुत ही दोशों की गतिक के अनुसर बहुत ही नस्दिक वाला कोर्रेशन होगा यह बात अधोरिखीत करती है इतको समझना आवश श्रम याने अल्पा यासि थोड़ा सा काम करने कर वी ठक जाना यह लक्षण हुआ साद हाँ साद सदन यह वेसे देखने के लिए चाहे तो मुख्यत मनों के अश्रय के अभियोक्त होने वाला लक्षण हो नहीं है शरीर के आश्रय से दर्बल्य होना यह पेक्षित नहीं है शरीर में जो प्राकुरत उस उर्गण का बलो होगा वो बलो होने के बार भी उसके हम व्यवार में कहते हैं कि हाथ पेल में से ताकत निकल जाए मानों एजिफ उसको सदन कहना है और यह जो वाता का उत्सा नामक कर्म है उसके अत्तिनत विपरित कर्म है कि कर्म के आरंब कर कि याली अप्राइव यहां पर यहां पर यह क्लासिकल अभात प्रकॉप का लक्षन है यहां वाद समझना आपर रुधी व्यथा रुदया- श्रीट व्यथा यह भी फिर एक बार रुदय का और एक स्टाइस त्रहं पर उन्हें वर्णित किया है इस प्रकार पीपासा निंगरह के लक्षण यहां पे उन्हें कहिए उसकी 於 चिकित्स हम्हें क्या कहा है तरपद मिछित्रत टरपटि तर्पडारियं जो मुख्यतյे रस लधातु का कार्य कहा जाता है उसके नस्दीक वाली संया है तरपण जिसको जो उदग कि काम है जब हम थक के वायल से आते हैं और मुँण पे पानी चिड़कते हैं या सब्जिया ताजी रहने के लिए हम उसको पानी में डूबोकर रखते हैं या उससे होता क्या है वह सब्जियां यह हमारा मुग पे हम पाणी मारते हैं तो हम रिफ्रेश हो जाते हैं उसी प्रकार से शरीर के भीतर जो कर्म है प्रसंदता देने का शरीर को इंद्रियों को मन को उसको हम तरपन कहेंगे और इसलिए द्रवत्व की अत्यांत बड़ी आपेक्षा होती है शीत और होने वाला है और उसके लिए तरपन क्या प्यक्षा है तो तरपयदी जिन आहर गल्पनाओं से तरपन होगा उनकी योज़े ना करनी है अब वो कौनसे है तो गंगादरजी कहते हैं गंगादरजी शुशुद को कोट करते हैं कि मन्थ यवागू आपी शीत लाम आप मन्थ और तुर्ष्णा वेगा शमन से जो व्यापद पंध हुए है उनका शमन होगा तो यह हो गई तुर्ष्णा वेगा धारण की चिकित्सा अब उसके आगे है निद्रा वेगा शुरी बाश्प याने अशुरू निग्रह की लक्षण और उसकी चिकित्सा देखो अब भाश्प का भी जो शुष्रूस का कोट है इसी देख के बारे में वह क्या है तो आनन्द जम वापिय अथ शोक जम्भा नेत्रोदकम प्राप्तम अमुंचत हा ही याने हमने इसके दिका इसके पेले भी देखी थी आनन्द या शोक इसकारण नेत्र में अशुरू आना उसको यहां पर बाश्पवे कहा है नेत्रोदक इसको कहा है आश्रू या बाश्पवे दाना उसको तुद देखो अब इसके जब तक मुरून को अच्छे से उसको comfort zone create करके पूछेंगे नहीं, तब तब इस प्रकार के वेगों का इत्यासाना ये संभाव नहीं है, क्योंकि किसी को ये वेग है, उसका धरण करना नहीं चाहिए, उससे कुछ शारी इरीक भी परेणाम हो सकते हैं, इस बात की भना वैद्यों को भी नहीं होती, या होने क का पुराइवाइदी हो जाना, ये बहुत common बात है ऐसा नहीं है, क्योंकि इसके लिए हेतु सेवन का बलब बहुत अधिक चाहिए, इन्तु ये देखने के लिए बिल्कुल मेंगता नहीं, ऐसा भी नहीं, अता हमारा कर्तब यह है कि case taking में ये बात रुग्ण से पूछ खे से उसको रोग रहे हैं, तो अर्थत वेग निक्रह नहीं हैं, तो वातर फ्रकॉप होगा किन्तु नेत्र ये शीर के आश्रे से जो है?, वो बहुुह स्त शीरस है, अधोधवे संपत। शी इस प्रकार से?, तो वह बहुह सतने के करण उस नेत्रोधक और तद्वात की पुनेश्च अभ्यत्रगति होने वाली है शिरस्थ मुख्य दहा भी कुरुदी देखने के रहे मिलेगी क्योंकि शिरस्थ यह समीर पगावयों है और इसी दिये लक्षणों में देखिएगा प्रतिशाय यहाँ यह जो नेत्रोधक या अश् साथ आप देखोगे तो बाश्प शोकर जातिसार की अलग संप्राप्ति यह में शुष्रूत और उसी प्रकर उसी प्रकर से संप्राप्ति माधवनिदान में देखने के लिए मिलती है और वहां पर जो अश्रू है उनके आश्रह से मुख्यत वे उष्णता का अनुबंद देखने के लिए अतिसार के भी उसी बात को यहां पर भी सोचना है कि अगर बार-बार बाश्प वेगधरन हो ना मीदेखिये ना बाश्प को तो इस नाम में भी हमें उष्णता का अनुबंद प्रतीब होता है और इस प्रकार से उष्णता का अनुबंद होने वाला देखो प्राया बहुत सरे वेगों में रुदय की बिन्न बिन्न पेडाये लक्षण या साक्षद रुद्रोग इसका उल्लेख है और यह हमें फिर एक बार वेगा धरण जैन्ने वातप्रकोप की व्याप्ति दर्शाते हैं केवल बाष्प निग्रह की कारण भी जो वातप्रकोप होगा उससे भी आगे चलकर रुद्रोग जैसे व्यादी हो सकते हैं अर्थात इसमें से हर एक लक्षण के पीछे जो हेतुबल होगा वो कम अधिक आपक्षा होगी दो या तीन पर केवल अशुनुवेक धरण की और र वहाँ पे स्थानवाई गुन्य उत्पन्द होना दिर्यकाल से अगर इन वेगों का धारण करें तो यह भी संभाव हो सकता है और अतहा उर्दय संबंध संप्रप्त उत्पन्द होने की संभावना यहाँ बढ़ सकती है अरुची ही अरुची अरुची भी बारबार आता है जिवार उदयास्रीत दोष जब हो तब अरुची लक्षन उत्पन्द होता है ऐसा गरंथा वचन है यहाँ पे मुख्यत्वे रुदयास्रीत जोगर दोष हो यह मानजब हो जो अभी देख रहे बार-बार उनकी अभ्यक्ति होना संभव नहीं हो तो और जो उत्पन्द होन यह हमें विवहर में भी देखने के लिए मिलता है ब्रह्मा ब्रह्मा के बहर में अभी अभी देखा था यहाँ पे मुख्यत्वे अब रजोगुण का भी बहुत बड़ा रोल होने वाला है और उसके साथ-साथ वात्यप्रोकप के बारे यहाँ पे सोचना आवश्रक हो जा अब देखें यहाँ पर भी में कहुंगा हेतु विपरिद्चिकित्षा पर जोर है प्रियाक तहा यह अर्था जब शोक जन्या अशुरु हो उनका निग्रव हो तो काम में आएगा क्योंकि वहाँ पे हेतु विपरिद्चिकित्षा करने से उस हेतु से जिस दरगार का उसका विधी आपको मदात्य में पढ़ने के लिए मिलता है और उसके साथ साथ मद्य अत्यंत सूक्ष्म ऐसा द्रवद्रव्य है जो नेत्र या अश्रु वह जो अभी मारग है वहां तक पोश्च कर तदाश्रुत जो मारगा वरोध है उसको भी दूर कर सकता है ये दोनों का आया है और स्वपन से क्या होता है हम कभी देखते तो कभी कोई अगर बहुत सीवियर इमोशन हमारे मंद में आ जाए और उसके बाद हम कभी हमें सोने कावधी मिले और हम सोकर उठे तो उस भावना की तीवरता कम हुई होती है या उस भावना के प्रति हमारा टॉलरंस है बड़ा हुआ होता है और यह बहुत ही सामन्य तहा अनुबुत होने वाली बात है बहुत बर इंग्लिश में कहते है ना कि यूज स्लिप ओवरेड तो स्वपन से भी अमारे जो वाता का निगरह होना वाता का निगरह होने की कारण मनपे भी नियांद्रम राप्त होना और इसके कारण वाताप्रकोव जन्य, परमनक्षौभ जन्य लक्षण कम होना, ये बातें यहाँ पे अब चिकित्शा में अपेखशित है तो यह हुआ बाश्पनीगरह जन्य लक्षण और उसके चिकित्शां। अब उसके आगे है निद्रावीगधरन जन्य लक्षण। जिरुम्भांगा मर्दाहा तंद्रा चे शिरो रोगोक्षी गवरवं निद्राविधारणा तत्र स्वपनाहा सम्वाहना निच अब ये आश्कल तो बहुत बड़ा वेगधारण जो किया जाता है वो है निद्रावेगधारण अब उसमें से कुछ लक्षणों का अनुभो सम समने किया भी होगा जिरुम्भा ये बहुत ही लॉजिकल लक्षण है अंगा मर्द फिर एक बाद रसाश्च्रित वातप्र को भोने के कारण ये लक्षण उत्पन्द होगा तंद्रा जब निद्रावेगधारण करते हैं तो निद्रावत लेकिन साक्षण निद्रा नहीं इंद्रियों का कारिय ये ज llंसे नहीं होता और इसलिए तंद्र उत्पन्द होती है कि stairs ये जागूरद आवस्ठा में होता है कि इन्द्रिय हए इंद्रियों के साथ सत्मन रेंदंस काम ने कर रहे होता है इसलिए वो तंद्रा इस प्रदेश में अश्रित होते हैं अगर चिरक सिद्धिस्ता नवे अध्या कपड़ो तो आपको शिरमर्म और तदा श्रित जो भाव हैं उनका बहुत अच्छा वड़न देखने के लिए मिलेगा और फिर मन यह जो जागुरत आवस्ता में अधित्तर कारे करता है वो शिरक के आश्रियं से रहके करता है जब ही हम निद्रा वेगा का धरन करते हैं तो न किसी भी विशय के अप्यक्षा नही करता तो मनुष्यस हो जाता है तब मन यह अपने घर यांई रुदय में आके वहां पर रूप जाता है तभी निद्रा आई अगर मन अनुद तो निद्रा आना संभव नहीं है तो बहिस्त नहीं कहां पर होगा तो प्रायाहा वो शिरव प्रदेश में रह जाता है फिर बहुत सोचना या इंद्रिय निग्रव करें से कोई वस्तुए देखना सुनना पढ़ना यह सारी बाती इसमें आ जाती है आताहा यहां पर शिरो र लोगों को आमंत्रन दे सकता है यहां पर याद रगना आवशक है तो निद्रा वेगधारण ये शिरो रोग का खेतु हो सकता है अक्षी गवरवा ये तो सरवानु भूत ऐसा लक्षण है कि आखें भारी हो जाना तो इसमें से काफी लक्षण ये बहुती सुस्प्रश्ण अ कितसा क्या है आप विधिपुरुवक निद्रा का सेवन कीजेगा और सम्वाहना निचवन यहां पर अंग मर्द तंद्रा ये सारे जो रसाश्रित याने यहां पर बाता प्रकोब ये केवल श्चिरप्रदेश्ट का मर्यादित हैसा नहीं है वह सरवनेहा श्रित है और वहा अब्धन इन्चव सम्वाहन याने हातों के द्वारा पाद इत्यादी प्रदेशों में सुख उस व्यक्ति को सुख जमेदना हो इस प्रकार से अभियनन यहां पर ताड़न करना या उन्मर्द उसको ऊपरी निशा से उसको मसलना रगणना अगें सुख यहां पर नहीं है आप किसी भी द्रव्य को उपयोग में लाए बिना भी केवल अपने हाथ से अब जैसे हमारे गर में कोई बड़े हो तो उनके हाथ पेर दबा के देते हो उस प्रक्रिया को ही सम्वान केते हैं विरुआपे स्नेह का उपयोग हो या ना हो गंगादरी जी यही बात क जो कहते हैं अलग शब्दों में समाहनम पादादी प्रदेशे सुकह फ्राप्त होने के लिए मुझ हलके हलके पालिगा पाहनम असाथों के द्वारा उसको गती वक्त उसको वहां परदन करना अभी हनना करना इसको समवहन कहना है उसमें क्षिर का भी उल्ले करते हैं जो भी सर्वश्रुत हैं दुग्द का सेवन करने की कारण एक तो निद्रा मित उपयोग होता है उसके साथ साथ निद्रावेग जन्य वातप्रकोप को कम करने के लिए ये एक बहुती अच्छा प्रत्यनीक द्रव्य है दुग्दयक शीरम और अंतिमवेग शरम अच्वासर गुल्म रुद्रोग सम्मोहा शरम निष्चवास धारनात जायनते तत्र विश्रामो वातक निष्च क्रिया हिता हा गुल्म ये देखो ये वैसे दिखने के लिए जा वैसा नहीं होता है ये सहरे लक्ष्ण किसके कारव भूते हैं शरम निष्वास कोई भी कष्टा का काम करें इसके बाद जो सास फुलती है अगर वह फुली हुई सास को उसी प्रकाल से नहीं लिया गया और आप उसको सप्रेश करने लगे तो हम उसको शरम निष्वास धार कहेंगे और यहाँ पर साक्शाथ प्राणवास रोतस और उसका मुलस थान महा स्रोतस महाँ पर बलवाद वात्रGraउब होने वाला है और इसलिए यहां पर गलम रुद्रोंग सम्मह यह तो मैंने कहा ता वैसे है थू बलव और उससे जिस अंशा वो रोत उस शाइच से जुरुमभांे जब एसी वात केहते हैं कि योगी उपकर्म मेंगें उसका करना है उसमें कोई ये तु ब्रत्यक उपकर्म की आवशक्ता नहीं है एसा अर्थ हम यहां पर ले सकते हैं तो इस प्रकार यहां पर अवर्धारण यह वेगों का जो बड़न है वह समाप्त हो जाता है और उसका उपसम्हार यह आगे किसुत्र के द्वार होता है क्या है उप दर दें सेल्व की हमारा मेशेच क्या है यह सार याई थारण नधारयए इन सारे वेगों का धारण मत कीजेगा क्यूंकि उपर उतना सारी लक्षंट है वो कैसे हैं वेग निग्रहा के कारण रोग हमने अब तक उनका उनका कूरतन किया वर्ण किया उनकी अर्वर्ण किएस तो अभी तक हमने जो भी लक्षण देखे उस जैसे लक्षणों से अगर रुग्ण या कोई व्यक्ति सफर हो ऐसा अप्यक्षित नहीं है या उसको उसका अनुबंदो हो ऐसे अप्यक्षित नहीं होगी तो अर्थाद फेद उसे बन नहीं करना होगा और इसलिए तेशा प्त्तिम इच्छन उनकी व्यादियों की उद्परती ही ना हो ऐसी इच्छा करने वालों को यहाँ पर कहते हैं वालों ने उनको तीन इसों में विभजित किया है मनो वाक काय इनके क्रमशा कर्म उनके बारे में विएरण चुरू होता है वह एक स्वतंतर विशय है उसमें भी कुछ हद तक टिपढ़नी भाष्य हो सकता है और आताहा वह एक बार शुरू करने के बाद खंड होना यह सही नहीं होंगा हम जब दिवाली के बाद फिर मिलेंगे तब इस विशय को लेंगे इस अध्य को आगे बढ़ाएंगे अगर आज के सत्र में किसी को कोई शंका हो प्रशन हो तो बूस सकते हैं अन्यता आज के सत्र यहां पर हम समाप्त करेंगे